हेलो स्टूडेंट, पिछली वीडियो में आपके पाठ Hindi bhasha Madhuri 18 के क्वेश्चन answer करा चुकी हूँ। इस वीडियो में मैं आपको पाठ 19 telephone की घंटी शीर्षक प्रश्न उत्तर करा रही हूँ, तो आप भी इन्हें अपनी नोटबुक में डाल लें अच्छे से। ये telephone की घंटी के प्रश्न उत्तर हैं। तो पहला प्रश्न है बच्चों हमारा, पूजा ने चिड़ियाघर जाने को क्यों मना किया? पूजा जब ने, नेहा ने पूजा के पास फ़ोन किया था तो पूजा ने चिड़ियाघर जाने से क्यों मना कर दिया था? तो उत्तर है हमारा, पूजा ने चिड़ियाघर जाने को इसलिए मना किया क्योंकि उसकी मम्मी को बुखार था। पूजा ने चिड़ियाघर जाने को इसलिए मना किया क्योंकि उसकी मम्मी को बुखार था। बच्चों, जब अपनी मम्मी या डैडी को कभी कोई प्रॉब्लम होती है तो हम उन्हें अकेला छोड़कर नहीं जा सकते, इसलिए पूजा ने चिड़ियाघर जाने से मना कर दिया क्योंकि उसकी मम्मी को बुखार था, उसकी मम्मी की तबीयत खराब थी। ठीक है, प्रश्न दूसरा हमारा, पूजा के घर किसने telephone किया? पूजा के घर किसने telephone किया? उत्तर है हमारा, पूजा के घर नेहा ने telephone किया। जो पूजा की दोस्त थी नेहा, उसने पूजा के घर telephone किया। ठीक है, उत्तर है हम सॉरी प्रश्न तीसरा, नेहा के घर जो सहेलियां आने वाली थी उनके नाम लिखिए। जो नेहा के घर जो भी उसकी सहेलियां थी उनके नाम हमें नीचे उत्तर में लिखने हैं। तो उत्तर है हमारा मीरा, मंजू और निशा। मीरा, मंजू और उषा। ओके, फिर प्रश्न चार है हमारा, निशा ने पूजा से चिड़ियाघर जाने के बारे में क्या कहा? निशा ने पूजा से चिड़ियाघर जाने के बारे में क्या कहा? उत्तर है हमारा, निशा ने पूजा से चिड़ियाघर किसी और दिन चलने के लिए कहा। क्या कहा? निशा ने पूजा से चिड़ियाघर किसी और दिन चलने के लिए कहा। ठीक है, पांचवा प्रश्न है हमारा, पूजा ने फ़ोन रखने से पहले क्या कहा? पूजा ने फ़ोन रखने से पहले क्या कहा? उत्तर, पूजा ने फ़ोन रखने से पहले बहुत बहुत धन्यवाद कहा। क्या कहा पूजा ने? बहुत बहुत धन्यवाद कहा। पूजा ने फ़ोन रखने से पहले बहुत बहुत धन्यवाद कहा। तो बच्चों, ये आपके बुक किताब भाषा माधुरी के पाठ 19 के प्रश्न उत्तर हैं, जो कि पांच हैं। पांचों के पांचों मैंने इसमें वीडियो में बना के डाल दिए हैं, तो आप भी अपनी नोटबुक में इन्हें डाल लें। Okay, thank you.